हाई गाईज हालो आपजीवन मैं हू नेहा एंड वेलकम और वेलकम बाक तु माई चानल उमीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे आपके पास जरूर होने चाहिए जिनसे आप बहुत सारे लोक कर सकते हो बहुत सारी सारी में इन्हें मिक्स और मैच करके वियर कर सकते हो जो आपको बहुत काम आएंगे बलाओस एसा होना चाहिए जो सारी के लिए अपको भी फ्लैटर करें प्लस सारी को भी फ्लैटर करें साडी में तो क्या होता है ना कि हम कई बार किसी की भी लेकर पहन सकते हैं अपनी मम्मी की लेकर पहन सकते हो आप अपनी सिस्टर की लेकर पहन सकते हो ब्लाउस एक्चुल में आपको अपनी ही फिटिंग का चाहिए होता है अपनी ही body type के according जो आपको suit करें, वही blouse हम पहनते हैं, blouse हम किसी का लेकर नहीं पहन सकते, so blouse depend करता है, so इस video में मैं आपके साथ कुछ ऐसे choosey और must have 5 blouses share करूंगी, जो की आपके बहुत काम आएंगे, so let's quickly start this video, so guys these are 5 blouses, सबसे पहला जो blouse मैं आपके साथ इस video में share करना चाहूंगी, this is very beautiful white block print blouse, दिखने में ये बहुत ही normal सा, sober सा cotton का blouse है, बहुत ही खुबसूरत ये blouse है, अगर आप इसकी beauty को पास से देखोगे, तो काफी खुबसूरत block print का different different colorful print का ये blouse है, इस तरह का एक white blouse आपके पास कर सकते हो, yes, इस blouse के design के उपर already में separate video share कर चुकी हूं, जिसमें मैंने कुछ इस तरह के different prints आपके साथ share किये थे, उस video के link आपको इस video के नीचे description box में मिल जाएगी, so आप महां से check कर सकते हो, जिसमें काफी अच्छी अच्छी detailing के, खुबसूरत blouses आपके साथ share किये थे, they all are ready made blouses, जो मैंने आपके साथ share किये थे, उनहीं में से ये एक blouse है, जिसमें कुछ इस तरह का blog print है, वीडियो में भी जो मैंने आपके साथ blouse share किये थे, वो कुछ ऐसे colors and combinations थे, जो आपके almost बहुत सारी साड़ी के साथ mix and match हो जाएंगे, easily, तो this is one of them, actual में white is the base of this blouse, जो की ज़रूरी है, must have blouses में, बाकी इसमें जो colorful print है, उससे आप अपनी बहुत सारी colorful sardies को, plain sardies को mix and match करके, easily, blouse को pair कर सकते हो, आपनी बहुत सारी sardies के साथ, इसके साथ, अपनी बहुत सारी sardies के साथ, इसके साथ, अटेचे, बट मैंने इसमें कभी sleeves नहीं लगवाई, because मु यह बहुत ही basic सा, plain cotton का कुछ इस तरह का blouse है, so यह इसका front था, यह इसका कुछ इस तरह का back है, back में भी काफी deep, इसका neck है, और पीछे यहाँ पे इस तरह के hooks लगे हुए हैं, जिससे easy लिए आप इस blouse को wear कर सकते हैं, then इसमें कुछ इस तरह की colorful, काफी खुपसूरत से tessels लगे हुए हैं, so that's all about this blouse, इसमें सिर्फ इतना ही है, बाकी यह full padded blouse है, जिसकी वज़ा से आपको fitting का no doubt कुछ भी इस्यू नहीं रहेगा, this is the first must have blouse, now next blouse है, वो भी एक favorite and must have color है, yes I am talking about this plain black blouse, जो एक plain basic से black blouse की बात करी हूँ, जो आपके पास जरूर होना चाहिए, जो black basic सा plain blouse, you know, एक game changer का काम करता है, बहुत सारी सारी का, you know, look ही आप कर देता है, change कर देता है, जब कुछ समझना है किसी भी सारी के सारी के साथ, तो black तो must have है, बही चलनी ही जाता है, आप use करके देखना, हमेशा काम करता है, black blouse, मेरे पास जो blouse है, यह है तो बहुत ही plain, ल इस तरह का shimmery और shining वाला material है, जिसे मैं multiple सारी के साथ use कर सकती हूँ, but I think एक black basic सा plain होगा, तो भी काफी useful होगा, उसने काफी influencers को Instagram पे style करते हुए देखा होगा, बहुत करते हैं, जादतर black blouse के साथ सारी को easily style करते हैं, और काफी खुबसूरत वो सारी लगती है, का front का neck और round simple सा neck है, that's it, और यह इसमें basic से tussles है, जो की shoulder में काफी अच्छी fitting मुझे देते हैं, जो क्या होता है ना कहीं बार deep neck की वज़ा से, जो shoulder से वो कहीं बार बहुत गिरते हैं, तो फिर, this is the comfortable thing you can do with the blouses, now guys moving on to the third blouse, जो तीसरा blouse आपके पास होना चाहिए, वो होना चाहि कोई भी आप printed या plain, solid और non solid color के साड़ी के साथ, easily mix and match करके पहन सकते हो, तो मेरे पास यह बहुत ही खुपसूरत, setting के material में, maroon color का, plain basic सा blouse है, जिसे मैं बहुत सारी साड़ी के साथ, mix and match करके पहन सकती हूँ, so एक blouse आपके पास ऐसा होना चाहिए, जो solid color में हो, plain हो, जिसे आप easily बहुत सारी साड़ी के साथ, mix and match, तरह से front से दिखता है, जिसमें कुछ simple सा basic सा वीनेग बना हुआ है, इसकी जो sleeves है, वो elbow तकी है, यहां से थोड़े से टक्स टले हूए है, उसकी वज़ज़ से all over, जो sleeves का look है, वो काफी आप होके दिखता है, काफी nice होता है, इसकी जो picture है, वो side में, पोस्ट कर दूँगी, आपको clearly समझ में आ जाएगा, इसका जो back है, वो कुछ इस तरह का है, यह actual में backless blouse है, काफी deep है, इसका नेक, यहां पे simple से नीचे इस तरह की tussles लगे हुए, जिससे इसको tie करके में इसको complete करती हूँ, इसको कम्प्लीट करती हू काफी साडी के साथ, easily mix and match हो जाते हैं, और काफी खुबसूरत लगते हैं, all over आपकी जो साडी, उसका look काफी up हो जाता है, काफी change हो जाता है, you never know कि इस साडी के साथ का यह blouse है, या मैंने कोई और साडी के साथ का blouse पहना है, now next to fourth must have blouse है, वो कुछ इस तरह का बहुत ही प्यारा सा embroidered blouse है, जिसमें काफी खुबसूरत जरी का golden embroidery हुआ हुआ है, काफी खुबसूरत यह blouse लगता है, आपको close से दिखाती हो, इसका embroidery जो है, वो काफी खुबसूरत है, यह आप पूरा देखोगे ना, golden जरी का काम इसमे हैं, जिसके वज़े से इस blouse की all over खुबसूरती काफी अच्छी दिखती है, और यह must have blouse, इसलिए क्योंकि इस तरह के blouses को आप बहुत तरह से यूनों, यूज कर सकते हो, ना केवल सारी के साथ, आप इने crop top के साथ, आप इने anarkaly, as a anarkaly भी पहन सकते हो, आपने बहुत सा बहुत अच्छे से work करेगा, as a crop top तो यह बहुत खुबसूरत है ही, as a लहंगे के साथ भी आप इसे बहुत तरह से पहन सकते हो, किसी भी plain, solid, flared skirt के साथ भी आप इसे easily mix and match करके पहन सकते हो, क्योंकि यह काफी भरा-भरा है, तो आप इसे किसी भी plain, color की solid सारी के साथ भी easily mix and match करके पहन सकते हो, printed side is के साथ भी आप पहन सकते हो, तो काफी, you know, इस तरह के जो blouses होते हो, काफी versatile blouse होते है, so I think इस तरह का blouse must have blouse है, जो आपके पास जरूर होना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बताया, अलग-अलग तरह से हम इसका use कर सकते है, now guys, last but not the least, this is again a must have blouse, actual में ये crop top है, so इसे भी मैं पहले अपने एक वीडियो में आपके साथ share कर चुकी हूँ, काफी खुबसूरत सा ये crop top है, ये crop top कम blouse कह सकते हो आप इसे, बहुत तरह से इसका use है, काफी काम आने वाला ये again एक blouse है, भरा-भरा से आप देख सकते हो, पूरा इसमें thread का embroidered work ह काफी खुबसूरत, colorful, printed और flan के design में इसमें कुछ इस तरह का work है, जो की काफी खुबसूरत है, इस blouse में नीचे आप देखोगे तो कुछ इस तरह के लाके काफी खुबसूरत से, tube light, subtle से इसमें लगे हुए है, नेक में again golden सी lace लगी हुई है, shoulder में भी लगी हुई है, ये स्लीव लेस, basic सा blouse है, और प्लस crop top को तो आप साड़ी के साथ, easily mix and match कर सकते हो, ये तो काफी trend में है, हमेशा trend में भी रहता है और आपने देखा होगा काफी influencers को ऐसा करते हो, एक तरह से game changer का काम करेगा, जो आपको बहुत काम आएगा, actual में this is must have series, जो की मैंने blouse में आई की first series है, तो आगे आपको must है, blouse की second series भी देखने को मिलेगी, so उसके लिए आपको चैनल को subscribe करना है, पास वाले bell icon को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो की notification आप miss ना करो, so guys ये था आज का वीडियो, hope ये 5 must have blouses आपके लिए helpful रहे, वीडियो अच्छे लगी तो please like कीजिए, share कीजिए friends of family के साथ, and subscribe कीजिए मेरे चैनल को, और भी स्तिर के वीडियो के लिए, मिलती हूं next वीडियो में, till then, bye, check